Kohara, जिसे हम pumpkin के नाम से भी जानते हैं, इसे हम आज कुछ अलग तरीके से बताने जा रही हूँ। आप इस वीडियो पर अंत तक बने रहें और जानकारी लें। सबसे पहले एक कोहड़े को लेंगे और इसके बीचों बीच चीरा लगा देंगे। अब इसके पतले पतले स्लाइस को काट लें और बिना छिलके उतारे इसे आप अपने मनचाहे आकार में काट लें। इसके बाद इसे अच्छी तरह से धो लें। अब गैस को ऑन करें और एक कढ़ाई को गर्म करें। आप इस रेसिपी को सरसों के तेल में ही बनाएँ, इससे ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। यहाँ पर मैं वन टेबल स्पून सरसों के ऑयल को गर्म करके इसमें पंचफोरन, अगर आपके पास पंचफोरन ना हो तो आप सौंफ, कलौंजी, मेथी दाना, सरसों और जीरा को मिलाकर इसे तैयार कर सकते हैं। साथ में कुछ हींग को भी डालें। इस फोरन को थोड़ी देर चटका लेने के बाद इसमें कटे हुए कोहरे को डालेंगे और थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। अब इसमें वन टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून अदरक के पेस्ट को डालकर इसे मिला लेंगे। इसके बाद यहाँ पर one tablespoon chilli flakes या चिल्ली पाउडर भी आप डाल सकते हैं। अब इसे थोड़ी देर तक मिलाने के बाद इसे ढककर पाँच मिनट तक गैस को मीडियम फ्लेम में रखकर पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद इसे फिर से एक बार मिला लें और इसमें मुट्ठी भर कस्तूरी मेथी को डालकर इसे मिलाने के बाद अगले पाँच मिनट तक फिर से पकाएं। देखिए, अब एक बार किसी सीख या फिर चम्मच की सहायता से चेक कर ले कि आपके कोहड़े पके हैं या अभी भी कच्चे हैं। कोहरे को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। ये एक से दो बार ढककर पकाने से ही ये अच्छी तरह से पक जाती है। देखिए, ये कोहरे के भुजिए बिना छिलके उतारे कितने स्वादिष्ट दिख रहे हैं। अगली बार आप जब कभी भी कोहरे की सूखी सब्जी या भुजिए को बनाएं तो आप इस तरीके को ज़रूर अपनाएं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, दोस्तों के साथ शेयर और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।